लेजवाना कला गाओं में नम आखों के साथ हुआ युवक सचिन का अंतीम संसकार गोर्तलवै की रोतक में एक पीजी में रहकर शेना की भरती की तैयारी कर रहा था सचिन जिसके चलते अगनी पत्त योजना से माईश होकर उसने पीजी के कमरे में फासी लगा ली और आत्तम हट्या कर ली सचिन दो साल से रोतक में कोचिंग ले रहा था परिवार पर तूट पड़ा दुखों का पहाड परिजनों के सपनों को पूरा करने के लिए वह सेना में नोकरी करना चाहता था मरतक सचिन के पिता सत्पाल ने बताए कि वो सेना से शेवा निर्वित है और उनके परिवार में चार लड़किया हैं जो की चारो साधी सुदा है और दो लड़किये हैं जिन में से बड़े की साधी हो चुकी है लेकिन वो अभी तक बेरोजगार है सचीन अभी तक एवाय था अपने परिवार के सपनों को पुरा करने के लिए सचीन लगातार मेहनत कर रहा था सचीन ने दो साल पहले गोवा रिलेस्टन भरती में फिजिकल और चिकित्सा का पुरा कर लिया था लेकिन पेपर होना बाकी था दो साल से कई बार पेपर आगे से आगे स्थगित हो रहा था सेना में जाना उसने जनून बना लिया था दो साल से सचीन सेना में जाने की कोचिंग ले रहा था लेकिन अब अगनी पत योजना के चलते उसने माईश होकर फासी का पंदा गले में डाल लिया और आतम हत्या कर ली मर्तक के पिता सत्पाल ने युवाओं को संदेश देते हुए कहा कि किसी भी परकार के फैसले से अगर युवाओं घबरा जाते हैं तो वो सेना में जाने के काबिल नहीं है युवां को धरिये बनाई रखने की जरूरता है। युवां को चाहिए कि वो अपने परिवार के हितों को देखते हुए ऐसा कदम ना उठाएं ताकि उनके कदम परिजनों पर भारी ना पड़ें। युवां कि अदिया परिवार के परिवार की बनाई धिया। किसी का दोस में जत्राणाता है, के माद, तव जयारी कर राकी थी पच्छे में, पेशनारी कर राकी थी, और.... तो आप देश की शिवा के लिए विजना सारे देश को? हाँ उसका भी हो इथा जमने हैं, शिवा करों में, देश की वी, अपने परिवार की वी, शिवा है अंकर जी इस तरीके से आप खूद एक पोजी रहे हैं, तो इस तरीके का जो कदम है, यानि एक इम्मदार्णा, उन बच्छों के लिए क्या मेसेज देवागा है? बच्छे मेटा, मेसीज यही है, कि एसा कदम ने उठाएं, बात चीज करें अपने माबाप से, अपने परिवार से, अपने सजे समंदियों के, ये ऐसा कदम ठीक निया है, भाई दोस्तों, जिन्ने वीडियो नहीं जख्की हो, वीडियो देख लोग नीचे फोटो होगी, उस क्लिक कर दो, लाइक कर दो, सब्सक्राइक कर दो